और जब बेटा उन्नती करता है तो माता पिता को बहुत खोशी होती है। बेटे का मकान अच्छा बनता है तो उनका मन गदगद हो जाता है। अभी मैं कल जहां सत्संग कर रहा था, साजापुर जिले में, सुजालपुर शहर में। असोख सिंग परमार, राहुल सिंग परमार, असोख सिंग की जो मा है बहुत बूढ़ी है, धापु बाई नाम है। उसकी मुह में दात नहीं पर वो हर समय हस्ती रहती है। और फोटू बहुत खेचवाया उसने, सबसे आगे आ जाती थी मेरा फोटू। जुक के चलती है, तो मैंने का इतना खुश क्यों है, तो उसने कहा कि सब आनन्द ही आनन्द है। बेटों में कोई अउगण नहीं पोतों में कोई अउगण नहीं ओ गुर्देओ मेरे बेटे धन्वान भी है मकान भी है महान भी है बुद्धिमान भी है सब गाड़ी वाड़ी है श्कूल है बेंग है सब हमारे मकान में इसलिए हम खुश रहते हैं जब तुम माता पिता को ख प्षाने पीने की विवस्था भी अच्छी करो तब माता पिता तुमारे खुश होंगे जब तुमको देखेंगे कि बेटा खुश है तो वो भी खुश हो जाते हैं और उन्नती के लिए क्या करना चाहिए सबसे बड़ा उन्नती का द्वार है संसकार और सिच्छा आप संसकार प्राप्त करिए अच्छी और उसके वाद सिच्छा प्राप्त करिए योग्य बनिये और अपनी योग्जिता का प्रियोग कीजिए गोर्मेंट की सर्विस मिल जाए तो भी ठीक ना मिले तो अपनी फेक्टरी खोलो उसमें 200 आदमे को सर्विस दो मालिक बनिकर काम करो जब आप के पास बुद्धी होगी ज्यान होगा योग्यता होगी तो बहुत कुछ कर सकते राहुल परमार कह रहे थे मैं कोटा में जहां विजली बनती वहां इंजिनियर था मैं उस नोकरी को छोड़ दिया मैंने आकर स्कूल खोला अब इसमें 50 सिच्छकों को भी नोकरी मिल गई और मैं इसको चलाता रहता हूँ आनन्दा जाती योगी व्यक्ति कुछ भी काम कर सकता है गाड़ी चलाना भी सीखो शिलाई मसीन चलाना सीखो भोजन अच्छे से अच्छा बनाना सीखो विशेस्ता आप में होना चाहिए हमारे भ्यभक्त लोकेंद्र प्रजापती उनकी पतली सुनीता प्रजापती गुजरात में मौरवी जिले में शहर में उनकी चाट की दुकान है चाट लगा और चाट मेंच मेंच करके उन्होंने मेरा प्रोग्राम करवाया भिंड जिले म मद्यप्रदेश के रहने वाले थे पिछले साल प्रोग्राम हुआ तीन लाग खर्च किया और तीन मकान भी बनाया है तो बोल रहे थे चाट में क्वालिटी है गुर्दियो चाट की विशेष्टा है मेरी दुकान पर भीड लगी रहती है दिन भर चाट बनाता बेशता रहता हूँ करमचारी भी लगा लेता हूँ केवल चाट से इतना चमतकार हो गया कोई काम करो लेकिन उसको टाप का करो अच्छा करो गाड़ी भी चलाओ तो इतनी टाप की चलाओ रिकारट तूट जाना चाहिए मुके संबानी की गाड़ी का ड्राइबर है उसका वेतन है सवा दो लाख रुप्य महीने सवा दो लाख रुप्य महीने और यहां के ड्राइबर का वेतन कितना है पांच-छे हजार महीने यह इतना फर्क क्यों है फर्क होता है जो भेंस दो लीटर दूद देती है उसकी कीमत बीस हजार और जो बीस लीटर देती है उसकी कीमत 80 हजार लेकिन दोनों का नाम भेंस है तो ड्राइवर तो दोनों का नाम है लेकिन एक ड्राइवर जब चलाता है तो ब्रेक मारता है तो सवारी आगे लुड़क जाती है और जब गेर बदलता है तो खट आवाज होती है एकसी लेटर लेता है तो सवारियां पीछे लुड़क जाती है अब गढ़म गिराता है तो साइडम लुड़क जाती है और जब भीड़ निकालता है तो सवारी सोचती है अब लड़ी अब लड़ी अब लड़ी बच गई बच गई ये सब नाटक होती है इसको मुके सम्वानी ड्राइबर नहीं रखेगा वो ड्राइबर की गाड़ी की ही टेंसन में पढ़ा रहेगा कि बिजनस का सोचेगा वो इसका ड्राइबर भी बहुत विसे सग्य है इसलिए किसी कार में अगर आप आप गाने में अगर विसे सग्य है गाने में इक गाना कोई साधरन चीज नहीं ये फिल्मी हीरो हीरोईन करते क्या गाते ही तो है ओ लख्खा सिंग एक सरदार है ओ गाता ही तो है एसा गाया है गजब का द्वारे सुधामा गरीब हा गया है एसा ज्ञमक के गा दिया है एक गाना पर वो 10 लाख लेता है लोग जूम जाते हैं उसके गाना सी ऐसा कहता है गाना भी है नाकम बोल रहे हैं कि इन दोने सुना मंग नी मंग ए तो यह कों सुनेगा फुरही गरीब हो जाओगे तो नाक में बोल रहे हो तो गाने में भी विसेश कला हो तभी उसकी डिमांड होगी, कमांड होगा भोजन बनाने में भी विसेश कला हो भोजन परोशने की कला भोजन से जमाने की कला फल काटने की कला कितने लोग फल ऐसे काटते हैं जैसे कोई जानवर का चारा काटा गया है खाने वाला उसको देख के सब कचपच कचपच उसको खाने के हिमत ले अरे फल साफ सुत्रा काटो, पहले धोलो फल धो, चाकू दो, थाली धो, कटोरी धो, चम्मच दो उसके बाद धोकर साफ ठाली में रखो और फिर दूसरी ठाली रखो उसमें उसका छिलका उतार-उतार कर डालो और फिर कटिंग करके कटोरी में गिराओ तब ऐसे काटना चाहिए एक आदमी के घर में गया तो वो फल लेकर आया तो संतों ने का फल काटने के लिए कुछ लाओ चाकू आको तो उसका बच्चा हसिया लेकर आया और वो स्वैम मैंने सोचा रे कहीं गड़सा लेकर ना आ जाए क्या लोग है तो मैंने का फल बल मत काटो बांधलो ले चलो इधर ये तो हाँ गड़सा और बांका लेकर आ रहा है फल काटने में भी कला है जाडू लगाने में भी कला है कपड़े धोने में कला है शिलाई में भी कला है हर टेलर से तुम थोड़े शिलाई करवाए कितने टेलर ऐसा सिलते एक माह लंबी दूसरी छोटी है कितने टेलर ऐसा सिलते हैं वो शर्ट का छेन अलग है बटन अलग है वो सिट होता ही नहीं जोल मारता है इसके पास कौन सिलाई कराएगा मकान भी बनाने की कला सीखो अच्छा मकान बनाओ राजगीर मिस्त्री बनो फस कलास और मिस्त्री गीरी राजगीरी करते करते ठेकेदार बन जाओ और ठेकेदारी करते करते इंजिनियर बन जाओ गौलियर में हमारे एक भक्त रहते हैं रमेश ठेकेदार वो सरपंच भी रहे तो कह रहे थे ऐसे मकान में बनाता था बनाते बनाते ठेकेदार बन गया और ठेकेदार से मैं इंजिनियर हो गया अब पढ़ाई किया नहीं थोड़ा पढ़ा हूँ और दिल्ली के इंजिनिरों का भी नकसा फैल कर देता हूँ ऐसे ऐसे नकसा गुर्दे बनाता हूँ गजब के नकसा आज तक दो हजार नकसे बनाय वो जेन में जो अपना कारिकरम हुआ था कुम्भ मेला का उसको बुलवाया था गौलियर से कि इसकी भी शेटिंग करो आकर के वो दिन बर वहाँ धूप में घूमता रहा बताता रहा यहां सत्तंग अस्तल यहां कमरे बनेंगे यहां गुरू का निवास रहेगा इधर भंडा गरे रहेगा और सब नक्सा बना कर गया था फ्री में रमेश ठेकेदार अभी बोलते उसको किसी कारे को करो अच्छा करो शुपर क्वाल्टी का करो जिसके दिल में दया का खजाना नहीं राम का नाम लेने से क्या फाइदा दान का हाथ आगे बढ़ाया नहीं काली माला हिलाने से क्या फाइदा जिसके हाथों से दान नहीं हुआ तो माला घुमाने से भी कोई फाइदा नहीं और जो बिक्ती इन कानों से सतसंग नहीं शुना उसके कान होने से क्या फाइदा इन आँखों से दर्शन नहीं किया महानपुर्शों का तो ये आखे होने से क्या फाइदा इस मौ से भजन सत्संग के शब्द नहीं बोले तो ये जीव होने से क्या फाइदा और इन पैरों से चल करके सेवा परोकार नहीं किया तो पैर होने से क्या फाइदा और मनों से जीवन मिल गया भक्ती नहीं किया धर्म नहीं किया तो ये जीवन भी पाने से क्या फाइदा फिर से गाई ये पाकिमानुशकतन जो कियाना भजन पाकिमानुशकतन जो कियाना भजन तेरा दुनिया में आने से क्या फाइदा जिसको मतलब है बस अपने आराम से दूसरों की मुशीबत से क्या वास्ता जिसने माता पिता की न सेवा किया जिसने माता पिता की न सेवा किया उसको गंगा नहाने से क्या फाइदा उसको गंगा नहाने से क्या फाइदा उसको गंगा नहाने से क्या फाइदा बहुत बड़ी बात है याद रखना घरही में तीरत मनईवे मंदिर हम काहे को जेबे शाशो को गवरा ससर महादेवा स्वामी को इश्वर बनईवे मंदिर हम काहे को जेबे घरही में तीरत मनईवे मंदिर हम काहे को जेबे बड़ा अच्छा भजन है याद घरही में तीरत मनईवे मंदिर हम काहे को जेबे घरही में तीरत मनईवे मंदिर हम काहे को जेबे सासु को गवरा ससुर महादेवा स्वामी को इस सर बनईवे मंदीर हम काहे को जईवे स्वामी को इस सर बनईवे मंदीर हम काहे को जईवे भरही में ती रत बनईवे मंदीर हम काहे को जईवे मली मली दाग छोड़ाई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै मली मली दाग छोड़ाई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै मात पिता की सेवा करिक पोटिनती रथ फल पई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै कोटिनती रथ फल पई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै घर ही में तीरत बनाई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै घर ही में तीरत बनाई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै घर ही में तीरत बनाई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै घर ही में तीरत बनाई वै मन्दिर हम काहे को जाई वै शंतन के सत संग तीरत में मली मली दाग छोड़ाई वै मली मली दाग छोड़ाई वै घर ही में तीरत बनाई वै मंदिर हम काहे को जईवे बोड़िये शद्गुर भगवान कीज़े चार फल की बात मैंने किया था अपने घर को मंदिर बनाई ज़र को तीरत जैसा पवित्र बनाई ज़र के आसपास में भी शफाई सुधता रखिये सरकार के सुच्छता अभियान चलाने से केवल सुच्छता नहीं आएगी आप घर-घर में सुच्छता अभियान चलाएगी घर का सामान भी शेटिंग से रखिये अपने मन को भी निर्मल रखिये खान पान भी सुच्छ रखिये मान समचली अंडा शराख मुर्गा बेडी सिगरट गाजा चरस्पुडिया तंबाकू इत्यादी का शेवन मत कीजिए धन कमाना सीखिये लेकिन धन को बचाना भी सीखिये और बचे भी धन से अच्छा मकान बनाईए अच्छी गाड़ी लाईए अच्छा सामान रखिये अच्छा दान पुन कीजिए अच्छा सत्सं कराईए परोबकार भी कीजिए परोबकाराय सताम विभूतया इसको याद रखिए और महान बनिए पवित्रता को प्राप्त कीजिए आपका जीवन धन्य होगा आपका कल्यान होगा समय का सुद्व्योग भी कीजिए गलतियां मत कीजिए गलत काम मत कीजिए जो भी गलत काम करोगे शे आपकी प्रतिभा आपका बेक्तित धोमिल होगा प्रभाव कम होगा कोई दूसरा जानता है की नहीं जानता है लेकिन फिर भी तुम अपने आपको अच्छे करमों में लगाए और शदेव प्रशनता बनाई रखिये शाहिब बंदगी भी बोलिये कबीर साहभ ने बेद को आम का ब्रच कहा है निगम माने बेद होता है और शाल का आरत होता है आम बेद रुपी आम के ब्रच में चार फ़ल लगे ही है जिसमें तीन फ़ल सामान निफ़ल है अर्थ, धर्म, काम ये तीन फल सामान्य है अधिकतर लोगों को प्राप्त हो जाते हैं लेकिन एक दूर चाहें सब कोई जतन-जतन का विरले पाई एक जो फल है मोच रुपी फल है वो बहुत दूर लगा हुआ है उसको सभी चाहते हैं लेकिन साधना करने के बाद किसी बिरले को प्राप्त होता है वो फल सब को प्राप्त नहीं होता है धन्या माता पिता धन्या गोत्रम धन्या मकलोद भवा धन्या चा बसधा देवी यतर श्याद गुरु भक्तता वे माता पिता महान होते हैं जो अपने बच्चों को अच्छे संसकार देते हैं अच्छी प्रेरणा देते हैं बेटने उठने बोलने चालने का ज्ञान देते हैं कहां कैसे बेवहार करना चाहिए ये समझ भूज देते हैं केवल धन संपती अपने बच्चों को देना तो सभी माता पिता जानते हैं लेकिन धन पा करके आपके बच्चे धन्य नहीं हो सकते हैं जब वे अच्छे संसकार प्राप्त करते हैं तो आपके बच्चे धन्य हो जाते हैं और जहां जाते हैं वहां उनका शम्मान भी होता है निगम रशाल चारी फल लागे तामे तीन समाई एक दूर चाहें सब कोई जतन जतन कहु बिर ले पाई ये मौच रुपी फल सबसे दूर लगा हुआ है और जिस मौच को सभी चाहते हैं लेकिन कोई बिरले मौच पाता है सब का मौच नहीं हो सकता है क्योंकि मौच के लिए मौच छोड़ना पड़ता है और ये मौच छूटता नहीं है ये ममता तू न गई मेरे मन से ये अंदर पकड़े रहती है श्री क्रश्न भगवान से अर्जुन ने पूचा है कि जिन को मौच चाहिए उन्हें क्या करना पड़ता है श्री क्रश्न कहते अर्जुन निर्मान मोहा जित संग दोशाः अध्यात्म नित्याः बिनिव्रत कामा दुन्द एर्विमुक्ता शुकदोख संगेहि गच्छंतियमूधा पदम बयम्तत जो निर्मान है महान होते ही भी योग होते ही भी जो अभिमान नहीं करता है जिसने अभिमान को जीत लिया है वो मौच के लिए योग होता है जिसने मौच को जीत लिया है नश्टो मौच अश्मतिर लबधा वो ही मौच के लिए योग होता है और दुन्द एर्विमुक्ता सुक दुक संगेहि जो हर ससोक आदी दुन्दों से प्रभावित नहीं होता है और सुक दुख में अपने मन को सम रखता है जो नित आद्ध्यात्मिक रश्का पान करता है और जो विक्ति निश्काम भाव से कर्म करता है वह अमूढ विक्ति मोच प्राप्त करता है ये मोच कबीर साहिब कहते हैं जीते न तरे मुए का तरी हो जीते जो न तरे जीते जी अगर तुम नहीं तर सके तो मरने के बाद क्या तरोगे इसलिए जीते जी बुराईयों को छोड़िए और इस दुनिया में आये हो तो कुछ अच्छा काम भी कीजिए अपने आपको संभालिए जिस छेत्र में तुम काम करते हो तुमारा इंट्रेस्ट है चहे राजनीतिक फिल्ड हो उसमें भी आप अच्छा रिश्वांस लाइए हमारे आपके बीच में जैसे आज पधा रहे हैं विक्रम शिंग जी पवार प्रेम रखना भी चाहिए प्रेम में प्रशनता की प्राप्ती भी होती है अंतिम पक्ती में कवीर साहिब बहुत अच्छी बात बता रहे हैं आईे अपने प्रशनग में घे वसंत गरीशम रितु आईब न तरिवर्तर आवे जब वसंत रितु बीत जाती है तो गर्मी की रितु आती है और गर्मी की रितु में हर भेंती चाया और सीतल ब्रच का ठिकाना ढूडता है कि कोई ब्रच की चाया में बेटूं या मकान की चाया में बेटूं लेकिन साहिब कहते हैं ऐसे ही जब मुनस्य की ये जवानी रूपी बसंत की बहरे बीट जाती है और बुढ़ापा का तपा हुआ बुढ़ापा आता है तम मनुशे सीतल सांती की तलास करता है कहां सांती मिलेगी और जिनकी वासना रूपी वसंद्रितु बीट गई प्रचन्ड घर्मी की ज्ञान वस्था आ गई वह लोग पुनाही संसार की जिनम मरण रूपी ब्रच्छ के नीचे नहीं आते हैं उनका फिर मोच हो जाता है कल्याड हो जाता है कबीर साहिब कहते हैं वही स्वामी है वही सुक्का सागर है जो राम की भक्ती में मंगन रहता है अर्थात जो गुरुभक्ती करता है सतसंग शर्मन करता है सदाचारी बनता है और अच्छे आचरन रखता है समाज की शेवा करता है उस विक्ती को ही आनंद की प्राप्ती होती है आपको आनंद मिले शुक मिले दूसरा प्रश्न मैंने आपके बीच में रखा था मात्मा बिदुका जिसके घर में छे बाते होती हैं उसके घर में शुक रहता है अर्था गमो नित्यम नमबर एक जिसके घर में आर्थि कामदनी का स्रोत नित्य है और रोग इताचा और जिसके घर के लोग निरोगी रहते हैं बड़ी बड़ी रोग नहीं सुस्त रहने के लिए सुच जल पीजिए सुद्ध भोजन कीजिए और साथ साथ में थोड़ा मेहनत ज़्यादा कीजिए बिना मेहनत के भूख नहीं लगती है और बिना परिस्रम के सरीर ठकता नहीं है और बिना ठके सरीर ठीक से सोता भी नहीं निंद भी नहीं आती है इसलिए ठकना ज़ना लिए और आयरुवेदिक दवाईयों का प्रियोग भी कीजिए थोड़ा थोड़ा बीमारी हो थोड़ा दवाई ले लिचिए आयरुवेदिक दवा चूरन चटनी वाली तुरन्त इंजक्षन मत लगवा लिचिए एलोपैथिक दवा तु लास्ट फाइंडल में लिचिए जब अन्यता ये आयरुवेदिक आवला हरड बहेडा ये चीजे बहुत फायदा करती है जड़ से रोग को खतम भी करती है अभी एक डॉक्टर कह रहा था कि लोग पुना आयरुवेद पर वापस लोट रहे हैं आयरुवेद में बड़ी सक्ति है जिनके भेंकर बीमारियां है प बवाशीर है जिनके जॉइंटों में दर्द होता है गुटना दर्द है जिनका पेट बहुत दिनों से कबजियत से परिशान है ऐसे लोगों की यहां राजस्थान के एक सज्जन स्री चेवन आयरुवेद कमपनी की शुद्ध पवित्र दवाएं लेकर आई है उनसे लेकर क आप भेंकर बीमारियों से छुटकार अपासा है और उनके पास बहुत सारा इस्टाक है और मन में अगर बीमारी है मन में आपके ज़्यादा टेंसन रहती है तनाव रहता है उसके लिए सतसंग शर्मन कीजिए और यहां पर पुस्तक की दुकान लेकर के जहां जीने की राह सुक की खोज भावयान जैसी पुस्तकें प्राप्त होती है उन पुस्तकों को लीजिए और पढ़िए गुर्देओं की तस्वीर भी लीजिए लगाईए मन को शान्ती दीजिए और थोड़ा ध्यान भी शुबे शुबे कीजिए और यहांपर एक माला बेचने आए है मद्यप्रदेश के लिए हैं बी दो-तीन दिनों से आए हैं मेरेसे कह रहे थे आप भी माला फेरो के कुरुते हों तो मैं ने खा मैं तो मला फेरता ही नहीं मैं तो मन को फेड़ देता हूँ मन की माला घुमा दूँ तो उनके पास में माला है ऐसा कोछ शामान यह अध्यात्मिक शामान है धरम वाला उसमें से लेकर के आप माला गले में पहन साकते हैं तो माला पहनना कोई आसान चीज नहीं एक आदमी तिलक धो रहा था हेंट पंपन तो मैंने का क्यों धो रहे हो बोले अभी इसलिए धो रहा हूँ कि अब गलती करने जा रहा हूँ क्या गलती करने जा रहा हूँ बोले शराव की दुकान पे जाना है इसलिए तिलक लगा कर जाने की हिम्मत नहीं पड़ रही है ये तिलक, ये माला, ये कंठी, ये सब आपको गलत से रोकते हैं इसलिए लोगों ने तिलक भी खतम कर दिया, माला भी खतम कर दिया ताकि गलत करने में शंकोच ना लगा आप सिर पे टोपी लगा लो, देखो आपको थोड़ा सोच हो जाएगा ये टोपी लगा करके गलती कैसे करो आप अपने मुख मंडल पर मूछ रख लो तो आपको ऐसे गलत काम में थोड़ा सा सरम लग जाएगा आप सिर्वे पगड़ी वांदलो जगदिस माट साथ जैसी खड़े हो जगदिस माट साथ धन्यो माश्टर साहब तो अर्था गमो नित्यम अरोगिता चाएगा आपका शरीर भी निरोगी रहे मन भी निरोगी रहे मन में काम, क्रोध, लोग, मोह, इरश्य, द्वेश, ये पैदा नहोने पाएगा मन के अंदर लोग इसलिए ज़्यादा परेशान हैं दुखी हैं कि उनका मन सुद्ध नहीं है मन में बड़ी चंचलता है मन में गड़वड़ेशन है और याद रखना भाईयो भेनो ये मन जिसने शम्हाल लिया तो ये मन आपको महान बगा देता है मन ऐसी चीज है जो कभी ठकता नहीं, रुकता नहीं और बिना वेतन के काम करता है कितना सोचो सोचता रहता है अर्था गमो नित्यम रोगिताचा प्रिया चभार्या प्रिवादनीचा और जिसके घर में प्रीश शुभाव की इस्तरियां रहती है उस घर में शुक निवास करता है लेडीज के सुभाव पर भी तुमारे घर का सुख डिपेंड करता है अगर इनका सुभाव क्रोधी है, हटी है, जिद्धी है, आलसी है तो आपके घर में दुख रहेगा समय पर ना तो भोजन बनेगा ना घर की सिटिंग रहेगी और दरवाजा खुला छोड़ देगी कुत्ते बिल्ली सब भोजन खाएंगे अब कुछ कहोगे तो बिल्ली की तिर गुर रहेगी तुमसे यह बहुत बड़ी समस्या है और ओगिताचा प्रिया चभार्या प्रिवादनी चा जिस घर की इस्त्रिया अपने अपने पतियों से प्रेम से बोलती है उस घर में शानती रहती है, सुक रहता है वश्ष्ष्ष्पुत्रों अर्थकरीच अबिद्ध्या और पांची जिस घर के पत्र पिता के आज्याकारी है बात नहीं लड़ाते हैं अपने पिता से माता से आज्या मानते हैं और जिस घर के सभी सदस कलाकार है, होश्यार है, बुद्ध्यमान है अच्छे तरीके से सब काम करते हैं आलसी नहीं है ये छठा गुण जिस घर में होता है उस घर में सदेव सुख निवास करता है इसलिए छे बाते अपने अपने घरों में पैदा कीजिए तो आपके घर में सदेव सुख रहे अब छे बाते जिसके घर में जो विक्ती छे चीज़ों को निकाल कर फैक देता है उसकी उन्नती होती कौन कौन चीज़ें खड़ दोसा पुरशेडे हातव्यां भोत मिच्षिता अतनिद्रा तंद्रा भयं क्रोधम आलस्यम दिर्वशुत्रता जो अती नींद नहीं लेता है उंगता नहीं है आलस्य नहीं करता है क्रोध को काबू रखता है जो भेवीत नहीं होता है लिडर है और जो टाइम को पास नहीं करता है कम समय में अधिक कारी करता है और डिसीजन भी शही लेता है वह वेक्ती शदेव उन्नती करता है जो वेक्ती डरपोक है आलसी है बहुत सोता है जहां बेटता हूंगता रहता है और क्रोध बहुत करता गुश्शा बहुत आती है और काम में टाइम पास करता है एक घंटे में होने माले कारी को तीन घंटे में करता है उस व्यक्ति की उन्नती रुख जाती है इसलिए कम समय में ज्यादा काम कीजिए और सहें सक्ति को बढ़ाईये क्रोध को कंट्रोल रखिए आलास्य बिल्कुल मत कीजिए तो आपकी उन्नती बहुत हो अब घुटनों पर हाथ रखिए और पहली अंगुली अंगुठा जोड़िए सत्संग विशर्जन का मंत्र बोलिए सरवे भवन्तु सुखिनाह सरवे संतु नीरामयह सरवे भद्राणि पस्यन्तु माकशे दुख भाग भावे सुखी बसे संसार्शब दुखियारहे नकोई आईशी मेरी भावना पुर्ण करो प्रभुस्तो ध्यान मूलं गुरुर मूर्ति पूजा मूलं गुरुपदं मंत्र मूलं गुरुर वाक्यं मुच्य मूलं गुरुकिपाः सभी श्रोता नेन बंद करके ध्यान मुद्रा में बेट जाएं नेन बंद कर लेएं दोनों हाथ इस परश करके मुखमंडल पर कौम लंगुलियां सपर्स करें ताली बजाते हैं हाथ जोड़कर बोलें जे स्री राम जे स्री कृष्ण जे कबीर जे महावीर जे च्छमादेयो जे गुरुमन देयो आरती हो बुरु आरती हो आरती हो साहिब आरती हो आरती हो जुरु आरती हो आरती हो साहिब आरती हो आरती गरीब निवात साहिब आरती हो आरती गरीब निवात साहिब आरती हो या नय धार विवेग की बाती सुरती जोस्ती जहां जाक साहिब आरती हो आरती गरीब निवात साहिब आरती हो आरती दीन तयाल साहिब आरती हो आरती करव सत्कुरू साहिब की जह सब संत समार साहिब आरती हो आरती करीब निवात साहिब आरती हो आरती दीन तयाल साहिब आरती हो तरस परस गुरु चरन सरन भयो तरस परस गुरु चरन सरन भयो तुपी कयो यम की दान साहिब आरती हो आरती करीब निवात साहिब आरती हो आरती दीन तयाल साहिब आरती हो साहिब कबीर संसने की क्रिपासे भयो परक परकास साहिब आरती हो आरती करीब निवात साहिब आरती हो आरती दीन तयाल साहिब आरती हो आरती करीब निवात साहिब आरती हो प्रेम से बोलिए सत्गुरु असंग देव की जैए